नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, मैंने ये आज आपके लिए एक Circuit बनाया है और ये Circuit आपके बहुत काम आएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने इसके अंदर क्या क्या लगाया है। एक हमने ब्रिज डाइबोर्ड लगाया है, यहाँ पर हमने दो Resistance और एक जो हमने zener diode लगाया है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर हमने इसलिए लगाया है कि अगर हम किसी भी डिवाइस को जब चलाएंगे तो यहाँ पर हमें नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं देखना पड़ेगा। Resistance हमने इसलिए लगाई है कि जब हम इसके अंदर ज़्यादा वोल्ट देंगे तो यहाँ पर Resistance zener diode के हिसाब से जो उसके अंदर से एम्पियर है वो कम हो जाएंगे और zener diode हमारा ख़राब नहीं होगा और जितने वोल्ट का zener diode लगाया उतनी वोल्टेज हमें आगे मिलती रहेगी। तो कुछ इस तरीके से है। लास्ट में मैं आपको इसका पूरा डायग्राम भी दिखा दूंगा किस तरीके से ये Circuit बना हुआ है। फ़िलहाल मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये काम कैसे करेगा और किस किस चीज़ों पे आप इसे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास एक Bluetooth module कार्ड है और यहाँ पर अब मैं इसे लगाता हूँ। तो सबसे पहले मेरे यहाँ मेरे पास जो है 12 वोल्ट की बैटरी है। मैं आपको वोल्टेज भी इसकी चेक करा देता हूँ। तो ये देखिए हमने मल्टीमीटर को जो है डीसी की रेंज में रख लिया। थोड़ा डिस्प्ले आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, थोड़ा सा सही कर देता हूँ। ये देखिए, और इसकी मैं आपको वोल्टेज चेक कराता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसकी वोल्टेज, इसका जो वोल्टेज है वो 10 के आसपास आ रही है, यानी कि 10.9 के आसपास। अब मैं आपको 10 वोल्ट की बैटरी से इस Bluetooth कार्ड को चला के दिखाता हूँ। ये हमने पॉजिटिव पे लगा दिया और ये हमने नेगेटिव पे लगा दिया। और Bluetooth किट आप देख लीजिए, हमारा Bluetooth किट ऑन है। अब यहाँ पर क्या करता हूँ मैं, दोनों वायरों को चेंज कर देता हूँ, यानी कि ये वाला जो वायर है इसको हटा के लगा देता हूँ नेगेटिव पे और इस वाले को लगा देता हूँ पॉजिटिव पे। अब वायर चेंज हो गया, लेकिन Bluetooth module अब भी चलता रहेगा। तो डायबोर्ड हमने इसलिए लगाया, नेगेटिव और पॉजिटिव अगर हमारे चेंज हो जाते हैं फिर भी काम करता रहे। और zener diode इसलिए लगाया क्योंकि Bluetooth किट को हमें सिर्फ 5 वोल्ट देना होता है, और Resistance इसलिए लगाया है कि जब यहाँ पर हम 10 वोल्ट देंगे तो zener diode को 5 वोल्ट करने के लिए अगर हम Resistance नहीं लगाएंगे तो हमारा zener diode हीट होकर ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हमने Resistance लगाया है यहाँ पर छप्पन ओम्स का। छप्पन ओम्स का Resistance है, 5.1 का zener diode है। और जो हमारा ये diode bridge है ये मैंने एलईडी ड्राइवर से निकाला है, जो हमारे ख़राब एलईडी ड्राइवर होते हैं। अब यहाँ पर मैं और भी आपको चेक करा देता हूँ। और एक चीज़ मैं आपको इसके अंदर और बता दूँ कि जब आप इसको 5 वोल्ट से चलाओगे तो आपको Resistance को नहीं लगाना है। अब देखिए मेरे पास ये 5 वोल्ट की सप्लाई है, मैं मल्टीमीटर से आपको चेक कराता हूँ। ये देखिए, अब ये मेरे पास जो है 5 वोल्ट की सप्लाई है, ये मैंने उल्टा लगाया हुआ है इसलिए माइनस आ रहा है। अब देखिए 5 वोल्ट की सप्लाई है, लेकिन जब मैं इसे 5 वोल्ट की सप्लाई से चलाऊंगा तो इसमें क्या प्रॉब्लम आएगी मैं आपको दिखाता हूँ।
ये देखिए पाँच वोल्ट की जब सप्लाई से चलाऊँगा तो ये इस तरीके से ड्रॉपिंग करेगा। ड्रॉपिंग किस लिए करेगा वो भी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर कि ड्रॉपिंग इसलिए कर रहा है कि यहाँ पर क्या हुआ, जब हमने इसे पाँच वोल्ट की सप्लाई दी तो यहाँ पर जो डाइबोर्ड है उसके अंदर कुछ वोल्टेज लॉस हो गई। लॉस होने के बाद यहाँ पर फिर Resistance लगा हुआ है, Resistance से वोल्टेज थोड़ी और कम हो गई, तो इसलिए ये हमारा जो यहाँ पर प्रॉपर वोल्टेज नहीं मिलने के कारण जो है हमारा जो ये Bluetooth Module है वो ड्रॉपिंग कर रहा है। तो अगर आप पाँच वोल्ट से इस Circuit को ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको Resistance को नहीं लगाना है, Circuit आपका ऐसे ही चलेगा। अब यहाँ पर मैं आपको और भी वोल्टेज चेक करा देता हूँ। तो ये तो हो गया हमारा पाँच वोल्ट का और जो हमारा दस वोल्ट का हो गया। और यहाँ पर अब मेरे पास ट्रांसफार्मर है, इससे भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो पहले मैं इसे लाइन में लगा लेता हूँ। अब ये देखिए मैंने ट्रांसफार्मर को लाइन में लगा लिया है। पहले मैं ट्रांसफार्मर की जो वोल्टेज है वो आपको चेक चेक कराता हूँ कि इसके अंदर जो वोल्टेज है वो कितनी आ रही है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको सारी वोल्टेज से इसको चेक करा के दिखाऊँ Circuit को। अब देखिए इसके अंदर जो हमें वोल्टेज मिल रही है वो देखिए बीस से भी ज़्यादा मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर देखिए मैंने डीसी को बीस की रेंज में रखा हुआ है, फिर भी वोल्टेज जो नहीं दिखा रहा, यानी कि बीस से ज़्यादा वोल्टेज है। अब यहाँ पर देखिए वोल्टेज कितनी आ रही है, बीस वोल्टेज आ रही है और यहाँ पर बीस पॉइंट वन है, यानी कि बीस पे नहीं दिखाएगा। तो हमने दो सौ पे कर दिया तो यहाँ पर बीस के ऊपर से वोल्टेज आ रही है। अब मैं इसी मॉड्यूल को, इस वाले जो कार्ड है इसको बीस वोल्ट से भी चला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने इसका पॉजिटिव पॉइंट जो है डाइबोर्ड पे लगा दिया और ये वाला इसका ग्राउंड पे कर दिया। तो ये देखिए Bluetooth किट हमारा अब भी ऑन है। ये किस लिए ऑन है? क्योंकि हमने ये प्रोटेक्शन लगा रखा है। तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों अगर यहाँ पर आप जो है कम से कम अगर 12 वोल्ट से ऊपर देते हो तो एक चीज़ का याद रखें कि अगर 12 वोल्ट से आप ऊपर देते हो तो Resistance कम से कम आपको दो वाट का लगाना है, दो वाट से नीचे का नहीं लगाना है। तो ये वीडियो में ये याद रखें कि अगर आप 12 वोल्ट से ऊपर का कोई भी सप्लाई दे रहे हो, ये ज़रूर याद रखें। मैं दोबारा बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो Resistance है वो आपको छप्पन ओम्स टू वाट का लगाना है, तो ही आपका जो कार्ड है वर्किंग करेगा, नहीं तो ये जो हमारा Resistance है वो गर्म होके ख़राब हो जाएगा और zener diode भी ख़राब हो जाएगा। लेकिन हाँ, आपका कार्ड ख़राब नहीं होगा क्योंकि हमने प्रोटेक्शन के लिए zener diode लगा रखा है। तो दोस्तों मेरा ये जानकारी अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों मैं लास्ट में आपको जो इसका डायग्राम भी दिखा देता हूँ, तो वहाँ से जाके आप पूरा Circuit को जो है बना सकते हैं।